गाजा पर इस्रेल के हमले जारी और हमास के ठिकानों को इस्रेली सेना चुन-चुन कर उखाड रही है और यही बड़ी वज़ा है कि आप नेतने याहू की सौगान्ध है सेरेंडर करो या मरो आज की सबसे बड़ी खबर पर आपके साथ मैं जुड़ गई हूँ सुर्बीश चर्मा मेरे साथ है मेरे सायोगी रवी और एक्सपर्ट भी इस वक्त हमें जॉइन कर चुके है क्योंकि आज के हालात में इस्रेल हमास के बीच जारी जंग में अब तक करीब दस हजार लोगों की मौत की बड़ी खबर आई है बड़ी संख्या में लोग बेघर हो चुके है गाजा में इस्रेली सेना के 20,000 जवान है गाजा में इस्रेल के ग्राउंड आपरेशन में इस्रेल के 16 जवानों की मौत हो चुकी है और दोनों और से हवाई हमले जारी है जहां हमास की और से दागे गए कई रॉकेट को इस्रेल ने हवा में इद्वस्त कर दिया है मैं एक और डीकिश वाक्ट ऑपडेट वाच जोन से वेस्ट बैंक के राम अला में फारिंग वे इस्राइली सेना के आप tray ळौरान फारिंग इस्राइली सेना पर फारी की गए जिसमें डर के साए में रहने की बात एक महला कहती नजर आई है गाजा की महला ने ये वीडियो शेर किया है और वेस्ट बेंक में इस्रेव के खिलाफ विरोद इस्रेवी सेनिको पर पत्फर बाजी फिलस्तीन समर्थकों की पत्थर बाजी की घटना सामने आई है गाजा पर हमले से लोग नाराज हैं फिलस्तीन इस्राइल के बीच तनाव बर खुडार है और इस बीच ये तस्मीर आप देखिए पत्थर बाजी हुए इस्राइली सैनिकों की गाड़ियों पर और वेस्ट बैंक के निबिलस्त में भी तनाव किस्ति है जहां अमास लड़ाकों की तलाश में लगातार हो रही है चापे मारी अब इस्रेली फोर्स किस तरीके से चापे मारी के इनको अंजाम दे रही है तस्थिरे आपके सामने क्योंकि इस्रेली जवानों के साथ यहां पर खोजी कुटे भी नजर आए और वेस्ट बैंक के नेबलस में गोली बारी हमास समर्दकों के साथ इस्रेली फोर्स का तकराव हमास लड़ाकों की तलाश में इस्रेल की चापे मारी इस्रेली चापे मारी के दौरान तकराव नेबलस में फारिंग की आवास कर दो